ITI कौशल विकास का प्रवेश्दवार यह वह स्थान है जहां युवा अपने भविश्य को समवारने के लिए कदम रखते हैं। आज के जमाने में हुनर ही काम्याबी की चाबी है। बिना हुनर के, आज के प्रतिसपर्धी माहौल में आगे बढ़ना मुश्किल है। हर फील्ड में स्किल्ड लोगों की डिमान्ड है। चाहे वह इंजीनियरिंग हो, मेकेनिक्स हो या फिर इलेक्ट्रिकल वर्क। हर जगह कुशल लोगों की जरूरत है। ऐसे में इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टिट्यूट्स, आईटी आई, युवाओं के लिए बहुत जरूरी है। ये संस्थान उन्हें वह प्रशिक्षन देते हैं, जो उन्हें विभिन्न उद्योगों में सफल होने के लिए आवश्यक है। आईटी आई, भारत सरकार द्वारा चलाया जाने वाला एक ट्रेनिंग प्रोग्राम है, जो युवाओं को अलग-अलग कामों में कुशल बनाता है। पर फोकस करते हैं, जो स्टूडन्स को जॉब के लिए तयार करते हैं। यहाँ पर उन्हें वास्तविक जीवन की चुनोतियों का सामना करने के लिए तयार किया जाता है। ITI कोर्स करके आप एक सक्सेस्फुल करियर की नीव रख सकते हैं। यह आपको एक स्थिर और सुरक्षित भविश्य की ओर ले जाता है। यह आपको आत्म निर्भर बनने और समाज में इजज़त दिलाने का मौका देता है। ITI से प्राप्त कौशल आपको आत्म विश्वास और सम्मान दिलाते हैं। ITI युवाओं को एक बहतर भविश्य के लिए तयार करने का एक जरूरी जर्या है। यह उन्हें न केवल तकनी की ज्यान देता है, बलकि उन्हें जीवन में आगे बढ़ने की प्रेरणा भी देता है। ITI की सबसे खास बात ट्रेडों का अमबार। यहाँ पर आपको हर तरह के ट्रेड्स मिलेंगे, जो आपके करियर को नई उचाईों तक ले जा सकते हैं। ITI की सबसे अच्छी बात है इसकी अलग-अलग तरह के काम। यहाँ पर हर छात्र को अपनी रुची और क्षमता के अनुसार ट्रेड चुनने का मौका मिलता है। यहाँ कई तरह के व्यवसायों में ट्रेनिंग दी जाती है। चाहे आप तकनीकी क्षेत्र में जाना चाहते हों या फिर किसी अन्यक्षेत्र में, ITI में हर किसी के लिए कुछ न कुछ है। आप अपनी पसंद और योग्यता के हिसाब से ट्रेड चुन सकते हैं। करियर काउंसलिंग सेशन में आपको सही मार्क दर्शन भी मिलता है। कुछ मशहूर ITI ट्रेड्स हैं। इलेक्ट्रिशन जो बिजली के कामों में माहिर बनाते हैं। फिटर जो मशीनों की फिटिंग और मेंटेनिंस में एक्सपर्ट बनाते हैं। वेल्डर जो वेल्डिंग के काम में दक्षता प्रदान करते हैं। जो पाइपलाइन और पानी के कामों में माहिर होते हैं। कम्प्यूटर ऑपरेटर जो कम्प्यूटर के विभिन कारियों में निपुन बनाते हैं। आदी, इसके अलावा नए जमाने की तक्नीकों जैसे सोलर पावर, जो सौर उर्जा के क्षेत्र में काम करने का मौका देते हैं, मोबाइल रिपेरिंग, जो मोबाइल फोन की मरमत में दक्षता प्रदान करते हैं, और डेटा एंट्री में भी आईटी आई कोर्सिस उपलब्ध हैं, जो डेटा प्रबंधन के क्षेत्र में करियर बनाने का अवसर देते हैं, यही चीज आईटी आई को खास बनाती है, और आई में आपके लिए एक जगह जरूर है, यहां पर हर किसी के लिए कुछ न कुछ है, चाहे वह तकनीकी क्षेत्र हो या गैर तकनीकी, यह ध्यान रखना जरूरी है कि हर ट्रेड की अपनी अलग योग्यता और टाइम जूरेशन होता है, इसलिए सही ट्रेड चुनने से प आई टी आई कोर्स में दाखिला लेना बहुत आसान है, आपको बस कुछ बुनियादी योग्यताओं को पूरा करना होता है और आवश्यक दस्तावेज जमा करने होते हैं, ज्यादा तर ट्रेड्स के लिए कम से कम योग्यता दसवी पास है, इसका मतलब है कि अगर आपने दसवी कक्षा पास कर ली है, तो आप कई ITI कोर्सिस के लिए पात रहें, कुछ खास ट्रेड्स के लिए बारहवी पास होना जरूरी हो सकता है, यह उन ट्रेड्स के लिए होता है जो अधिक तकनीकी ज्यान और कौशल की मांग करते हैं, एड्मिशन प्रोसेस आम तोर पर मे कि आपके दसवी या बारहवी के अंकों के आधार पर आपको दाखिला मिल सकता है, कुछ राजियों में एंट्रेंस एक्जाम भी होती है, यह परीक्षा आपके ज्यान और कौशल का मूल्यांकन करने के लिए होती है, एड्मिशन के लिए एज लिमिट भी होती है, जो आम पर 14 से 40 साल के बीच होती है, यह सुनिश्चित करता है कि विभिन आयूवर्ग के लोग आईटी आई में दाखिला ले सकें, आईटी आई में दाखिला लेने के लिए आपको अपने राज्य के टेक्निकल एजुकेशन बोर्ड या संबंधित संस्थान की वेब साइट पर अप्लाई करना होगा, यह प्रक्रिया ओनलाइन होती है और इसे पूरा करना बहुत आसान है, एड्मिशन प्रॉसेस के बारे में पूरी जानकारी के लिए आप अपने नजदी की आईटी आई संस्थान से कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, वे आपको सभी आवश्यक जानकारी औ मार्क दर्शन प्रादान करेंगे ताकि आप आसानी से दाखिला ले सकें ITI की वर्क्शॉप प्रैक्टिकल नॉलिज का अड़्डा ITI की सबसे बड़ी खासियत है इसका प्रैक्टिकल नजरिया यहां थियरी के साथ साथ प्रैक्टिकल ट्रेनिंग पर भी जोर दिया जाता है स्टूडेंस को आधुनिक टूल्स और मशीन्स पर काम करने का मौका मिलता है वर्क्शॉप्स और लैब्स इंडस्ट्रीज के स्टैंडर्स के हिसाब से होते हैं इससे स्टूडेंस को असली काम का एक्स्पीरियंस मिलता है और वे जॉब के लिए पूरी तरह तयार हो जाते हैं ITI का यह प्रैक्टिकल नजरिया इसे दूसरे एजुकेशनल प्रोग्राम से अलग बनाता है ITI कोर्स करने के बहुत सारे फायदे हैं सबसे बड़ा फायदा है नौकरी के अच्छे मौके ITI पास स्टूडेंस की डिमांड सरकारी और प्रायवेट दोनों सेक्टर्स में है सरकारी क्षेतर में रेलवेज, आर्मी, पोस्टल डिपार्टमेंट और दूसरे पब्लिक सेक्टर यूनिट्स में जॉब के मौके मिलते हैं प्रायवेट सेक्टर में कंस्ट्रक्शन, मैनुफैक्टरिंग, आटोमोबील और आईटी जैसे फील्ड में जॉब्स मिलती हैं इसके अलावा, ITI कोर्स आपको खुद का बिजनिस शुरू करने के लिए भी तयार करता है आप अपना खुद का काम शुरू कर सकते हैं और दूसरों को रोजगार दे सकते हैं ITI कोर्स आपको एक सुरक्षित और सम्मान जनक जिन्दगी जीने का मौका देता है ITI कोर्स पूरा करने के बाद आपके सामने करियर के कई रास्ते खुल जाते हैं आप जॉब कर सकते हैं, हायर एजूकेशन ले सकते हैं या अपना खुद का बिजनेस शुरू कर सकते हैं आप चाहें तो अप्रेंटस्षिप भी कर सकते हैं जहां आपको काम करते हुए सीखने का मौका मिलता है सरकारी नौकरियों में दिल्चस्पी रखने वाले स्टूदेंस, रेलवेज, आर्मी और दूसरे डिपार्टमेंट्स में भरती परीक्षा दे सकते हैं ITI के बाद आपके पास options की कोई कमी नहीं है आप अपनी पसंद और योग्यता के हिसाब से अपना करियर चुन सकते हैं ITI कोर्स आपको सिर्फ जौब के लिए ही तयार नहीं करता बलकि आपको एक successful entrepreneur बनने का भी मौका देता है ITI के दौरान आप जो practical skills सीखते हैं वे आपको अपना खुद का business शुरू करने में मदद करते हैं उदाहरण के लिए अगर आपने electrician का course किया है तो आप अपनी खुद की electrical shop खोल सकते हैं इसी तरह अगर आपने plumber का course किया है तो आप अपनी खुद की plumbing service शुरू कर सकते हैं ITI आपको आत्म निर्भर बनने और दूसरों को रोजगार देने का मौका देता है ITI course युवाओं के लिए एक सुनहरा मौका है यह उन्हें skills, रोजगार और आत्म निर्भरता प्रदान करता है अगर आप 10-12 वी पास हैं और एक successful career की तलाश में हैं तो ITI आपके लिए एक बेहतरीन विकल्प हो सकता है ITI course करके आप एक बेहतर भविश्य की नीम रख सकते हैं यह समय skill development का है और ITI आपको इस दिशा में आगे बढ़ने में मदद करता है